तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो class 10th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का जो आज आपका पेपर हुआ है English language and literature subject का, इसका हम लोग आंसर की देखने वाले हैं। ठीक है, पूरा सॉल्यूशन देखेंगे कि कौन से क्वेश्चन का आंसर क्या लिखना था, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और वीडियो के लास्ट में मुझे बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स बनते हैं बच्चों। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये हमारा सेट वन है बच्चों, ध्यान रखिएगा, मैं आपको एक बार ही दिखा देता हूं ऊपर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये सेट वन है और क्वेश्चन पेपर का कोड आप यहाँ पर देख सकते हैं। सेट टू और सेट थ्री का वीडियो भी जल्दी ही आपको देखने को मिल जाएगा। चलते हैं हम लोग सीधा क्वेश्चंस की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेक्शन ए है जो कि आपका पैसेज वाला था, इस तरह से ये आपका पैसेज आया हुआ था। वीडियो पॉज करके आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। मैं डायरेक्ट आंसर्स आपको दिखाते हुए चलता हूँ कि कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर आपका होना चाहिए था बच्चों। जो आपका पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो फर्स्ट वाला आपको क्वेश्चन है इसका आपका इस तरह से आंसर आपको लिखना था, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों। ठीक है, चलिए जो आपका दूसरा वाला क्वेश्चन है ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो दूसरा क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाता वो हो जाता ऑप्शन नंबर डी बच्चों, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। थर्ड आप अपना क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन आपका कुछ इस तरह से है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसका आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। थर्ड का आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना था। ठीक है बच्चों, चलिए आगे चलते हैं। जो आपका फोर्थ क्वेश्चन है वो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर और इसका आंसर आपको कुछ इस प्रकार से लिखना था, यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉजिटिव एंड करके जो देख रहे हैं ना, इस तरह से आपको लिखना था। जो हमारा पांचवा क्वेश्चन है, पांचवें क्वेश्चन का आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बच्चों। ओके, जो हमारा छठा क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, छठे क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, डी एंड ई करके। तो जो आपका डी वाला है और ई है ये करेक्ट हो जाएगा, इस हिसाब से सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर सातवां क्वेश्चन देखिए, सातवें क्वेश्चन के अंदर आपको क्या लिखना था वो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बारी। तो ये आप देख सकते हैं, सातवें क्वेश्चन के अंदर आपको ये लिखना था और ये आठवें क्वेश्चन का आंसर है बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आठवां क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, यहाँ पर आपको ये सेंटेंस कंप्लीट करना था फिल इन द ब्लैंक्स भर के, तो फिल इन द ब्लैंक्स में आप ये भर सकते थे, ये आप देख सकते हैं बच्चों। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे हैं दूसरे पैसेज के अंदर। जो आपका दूसरा पैसेज है ये आपका एन ई पी यानी कि न्यू, अ, जो है सो कि एजुकेशन पॉलिसी जो आया था ना उसके ऊपर है, ट्वेंटी ट्वेंटी के ऊपर। ठीक है, द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी के ऊपर ये आपका पैसेज दिया गया है। मैं आपको सीधे आंसर्स दिखाता हुआ चलता हूँ कि कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर आपको लिखना था। ये आप देख सकते हैं इस तरह से आपका पैसेज है और पहला क्वेश्चन इस तरह से है, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बच्चों। इसका जो आंसर आपको लिखना था वो ये लिखना था पहले क्वेश्चन का, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं पहले क्वेश्चन का आंसर आपको इस तरह से लिखना था बच्चों। ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर है।
आगे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर कुछ इस तरह से ये फिल इन द ब्लैंक्स वाला है। इसके अंदर दो जो फिल इन द ब्लैंक्स दिए गए हैं ये आपको ब, बताने थे, मतलब भरने थे, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट वाले फिल इन द ब्लैंक्स में आ जाएगा कि इज़ एन फैक्ट, ठीक है, इज़ एन फैक्ट करके आपका ये फर्स्ट वाला फिल इन द ब्लैंक्स भर जाता और सेकंड वाले फिल इन द ब्लैंक्स में आपको इज़ एन सब्जेक्टिव करके भरना था। मैं आपको आंसर की भी दिखा देता हूँ एक बारी, ये आप देख सकते हैं, ये आपका करेक्ट आंसर है बच्चों, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है, सेट टू और सेट थ्री का वीडियो अगर आप चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते भी रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। जो थर्ड क्वेश्चन है बच्चों, थर्ड का आपका ऑप्शन नंबर जो सी है ये करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं सी वाला ऑप्शन, ठीक है। फोर्थ जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोर्थ क्वेश्चन है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं ये फोर्थ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ठीक है। और जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से था, फिफ्थ का करेक्ट आंसर ये रहा आपकी स्क्रीन पर, हायरार्की हो जाएगा इसका, ठीक है, हायरार्की करके। और इसके आगे चले तो जो आपका सिक्स्थ क्वेश्चन है ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये क्वेश्चन था आपका, और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वो हो जाएगा साउथ कोरिया, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर सेवन्थ क्वेश्चन देखिए, सेवन्थ का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, middle and secondary school, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आठवां जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि justify the statement the N E P will create an awareness and जैसे कि appreciation of Indian art and art art and ship करके इस तरह से है। तो इसका आंसर कमेंट करके बताइए, जिसका भी आंसर सबसे पहले आएगा और करेक्ट आंसर आएगा उसके कमेंट को मैं यहाँ पर हार्ट का यानी दिल का निशान दे दूंगा ताकि और बच्चे समझ सके बच्चे ने बिल्कुल सही उत्तर दिया है बच्चों, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन बी के अंदर, जिसके अंदर ग्रामर और क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स वाले जो क्वेश्चन है वो पूछे गए थे। तो यहाँ पर जो थर्ड का फर्स्ट क्वेश्चन है, तीसरे क्वेश्चन का जो यहाँ पर पहले में क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पर सिंपली आपको ये करना था कि ये जो एक्सप्लेन है ना यही लिखना था, बस एस लगा देना था। यहाँ पर क्या हो जाता, एक्सप्लेन्स हो जाता, यही आपका करेक्ट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। अगला यहाँ पर आपको एरर पकड़ना था और करेक्शन बताना था। तो ये जो आपका सेंटेंस दिया गया है इसके अंदर जो ये द है ना ये एरर है बच्चों, तो यहाँ पर एरर में आ जाएगा द और करेक्शन में यहाँ पर आ जाएगा ए, ठीक है, ये आपका करेक्शन हो जाएगा। इसके आगे चले तो जो आपका थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, थर्ड क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। और एक सेकेंड, चलिए इससे पहले के आंसर्स आप देख सकते हैं, थर्ड का करेक्ट आंसर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है बच्चों।
जो आपका फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बच्चों। ये आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर जो ए है आपका, ठीक है, he had been overloaded with assignments, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा फिल इन द ब्लैंक्स वाला है, तो यहाँ पर सिंपली इट भरना था, I T भरना था आपको, बच्चे ने बिल्कुल सही भरा है यहाँ पर, ठीक है। जो हमारा छठा क्वेश्चन है, छठे क्वेश्चन के अंदर जो आपका एरर है बच्चों वो है ऑफर्स, ठीक है। ये जो ऑफर्स है यहाँ पर ये एरर है, तो ये एरर लिख देंगे आप यहाँ पर, और करेक्शन क्या हो जाएगा, सिंपली आपको यहाँ पर ऑफर लिखना था। क्या लिखना था बच्चों, ऑफर करके, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, हम लोग आ गए हैं सातवें क्वेश्चन के अंदर। सातवें का जो सी है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ एरर है यंगर और करेक्शन होगा यूथ करके, ठीक है। आगे चलते हैं, हम लोग आ गए हैं आठवें क्वेश्चन के अंदर। आठवें क्वेश्चन में बच्चों आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फेल्ट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। नौवां क्वेश्चन देखिए, नौवे में आपको क्या लिखना था, ही हैड जो सो कि got a new hair cut, ये आपका करेक्ट आंसर होता। मैं आपको एक बार ये आंसर की में दिखा देता हूँ सारे आंसर्स, तो ये देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। नौवे का आंसर हो जाएगा ही हैड जो सो कि he just had got a new hair cut करके, ठीक है बच्चों। इसके आगे चले तो जो हमारा दसवां क्वेश्चन है, दसवें में ऑप्शन नंबर जो बी है वाज अवॉर्डेड, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है, ग्यारहवें में भी आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। और जो आपका बारहवां क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बारहवें में जो एरर है वो है इन और इसकी जगह आएगा टू, ठीक है। एक बारी मैं आपको आंसर की में भी दिखा देता हूँ ये सारे आंसर्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एरर क्या है, इन है और करेक्शन है बच्चों आपका टू। तो यहीं तक था हमारा ये आंसर की। इसके आगे के अगर आपको आंसर्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, बाकी मैं आपको पूरा जो क्वेश्चन पेपर है वो दिखा देता हूँ। और बहुत मुश्किल से बच्चों बनाया है, बहुत ज़्यादा टाइम लगा है बनाने में, तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप सेट टू और सेट थ्री का चाहते हैं आंसर की वाला वीडियो, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि सर जी सेट टू और सेट थ्री का लाइए, तो ज़रूर जल्दी से जल्दी लाने का प्रयास करेंगे। वैसे हमने तो सोच ही रखा है कि भैया जल्दी ला करके बच्चों को दे दे, ताकि जो कन्फ्यूजन है बच्चों के अंदर कि भैया कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए वो दूर हो जाए बच्चों, ठीक है। तो ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस तरह से आपका ये पेपर आया हुआ था, ठीक है बच्चों। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स बने हैं बच्चों यहाँ पर 80 में से। अगर एमसीक्यू की बात करें, ग्रामर की बात करें, तो वहाँ पर आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, ये ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ओवरऑल भी बता सकते हैं कि सर जी इतने में से इतना तो मेरा आ ही जाएगा कि 80 में से 50, 60 या 40, जितना भी आपको लगता है कि इतना तो मेरा सर आ ही जाएगा, तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।